हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को like कर दें, चैनल को subscribe कर लें और bell icon को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिले। आज हम बनाने वाले हैं रोगन जोश। ये एक कश्मीरी डिश है। इसे बकरे के और भेड़ के meat से तैयार किया जाता है। हम आज बकरे के meat में तैयार कर रहे हैं। ये देखने में जितना ही कलरफुल होता है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। और दही देने के कारण हल्का सा खटास लिए हुए कश्मीरी मिर्च और सौंफ के पाउडर का एक बहुत ही अच्छा सा खुशबू आता है इसमें और बहुत स्वादिष्ट होता है ये। तो आइए देखते हैं कि इसे बनाते कैसे हैं और इसे बनाने के लिए हमें किन-किन सामग्री की आवश्यकता है। हमने बकरे का meat लिया है और ये 750 ग्राम है। इसे धोकर हम साफ कर लिए हैं और इसका पानी पूरी तरह से हमें सूखा कर लेना है। इसके लिए हमें चाहिए pyaaz, हम 3 बड़ा लिए हैं और इसको पतला काट लेना है। सौंफ 2 बड़ा चम्मच, इसका हमें पाउडर बना लेना है। 1 छोटा चम्मच jeera पाउडर, 1 छोटा चम्मच dhaniya पाउडर, 1 बड़ा चम्मच होममेड garam masala. ये कैसे बनाते हैं अगर ये आपको नहीं मालूम हो तो इसका वीडियो है हमारे चैनल पर, आप देख सकते हैं। लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। 2 बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दही 4 बड़ा चम्मच। दही बिल्कुल फ्रेश रखना है और दही का पानी निकाल करके बिल्कुल ही हमें थिक दही चाहिए, तो पानी बिल्कुल निकाल लेना है दही से। namak, haldi, adrak lehsun का पेस्ट और फोरन के लिए हमें चाहिए 2 से 3 tejpatta, आधा छोटा चम्मच हींग, 8 से 10 कुटी हुई काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच कुटा हुआ jayphal पाउडर, 4 से 5 छोटी elaichi, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के, थोड़ी सी javitri, साबुत jeera, chakri phool और 1 बड़ी elaichi की। तैयारी हमारी सारी पूरी हो चुकी है, तो आइए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले गैस ऑन कर लेंगे और तेज़ आंच पर में ही हम एक मोटी पैंदी वाली बर्तन को गर्म करेंगे। बर्तन हमारा गर्म हो चुका है, तो अब हम यहाँ गर्म करेंगे घी।
और घी गर्म हो चुके हैं। अब हम इसमें फोरन पका लेंगे। हल्का सा फोरन को हमें पका लेना है। फोरन हमारा पक चुका है तो अब इसमें कटा हुआ pyaaz डालकर हम हल्का गुलाबी होने तक इसे चलाते हुए ही तेज आंच पर इसे भूनेंगे। pyaaz हमारा हल्का गुलाबी होने लगा है तो अब इसमें हम मांस मिलाकर इसे करीब 5 से 7 मिनट तक तेज आंच पर ही बीच बीच में चलाते हुए इसे भी हम भुनेंगे। और अब इसमें हम adrak और lehsun का पेस्ट मिला लेंगे और इसे भी करीब 2 मिनट हम तेज आंच पर अभी भुनेंगे। और अब हम namak, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को मिलाकर इसमें फिर से इसे हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। और 2-3 मिनट भुनने के बाद अब इसमें हम dhaniya पाउडर, jeera पाउडर, सौंफ पाउडर और चुटकी भर haldi मिलाकर कम से कम 5 से 7 मिनट तक हम तेज़ आंच पर भूनेंगे। haldi हमें बहुत ही थोड़ा लेना है क्योंकि रोगन जोश का ग्रेवी पीला नहीं होता है, लेकिन चूंकि हम यहाँ इसमें दही मिक्स करेंगे तो बहुत ज़्यादा सफ़ेद हमारा ग्रेवी ना हो जाए, इसलिए थोड़ा सा ही हमें यहाँ haldi लेना है। और इसे भी हम भुनेंगे 5 से 7 मिनट तक। करीब 5 मिनट तक हम यहाँ इसे भून लिए हैं। तो अब हम यहाँ मिक्स करेंगे इसमें दही। लेकिन दही मिलाने से पहले हमें गैस को बिल्कुल ही कम कर लेना है, आंच हमें बिल्कुल कम कर लेना है, नहीं तो अगर आंच तेज रहेगा तो दही फट सकता है, बिल्कुल स्प्लिट हो जाएगा। तो इसलिए ध्यान रखना, आंच हम बिल्कुल कम कर लेंगे। और पहले 1 चम्मच दही मिलाकर इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और हल्का सा जब ये दही मिक्स हो गया इसमें, तो अब हम बाकी के 3-4 चम्मच दही और डालकर इसे हम मिक्स करेंगे। अगर हो सके तो दही को आप फ्रिज में रख लें, अगर बिल्कुल ठंडा रहेगा आपका दही तो बिल्कुल भी नहीं फटेगा, वो स्प्लिट नहीं होगा जब आप उसे पकाने के लिए किसी भी सब्जी या कहीं भी उपयोग करेंगे तो इसे दही को अभी हमें मिक्स कर लेना है अच्छे से और इसे कम से कम अभी हमें 15 से 20 मिनट भूनना है। यहाँ अब हम गैस को कम ही रखेंगे, लेकिन इसे ढक देंगे और 2 से 3 मिनट ढक कर रखेंगे और उसके बाद फिर से इसे हम ढक्कन हटा करके इसे चलाकर हम देख लेंगे। और ये तब तक हमें भूनना है जब तक कि घी दिखने नहीं लगे मटन में। तो अभी इसे हमें और 5 से 7 मिनट भूनना है। मटन में अब घी दिखने लगा, कढ़ाई में चारों तरफ से घी अब दिखने लगा है। तो यहाँ पर अब इसमें हम ग्रेवी डाल लेंगे और ग्रेवी अभी थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि इसी ग्रेवी में अभी हमें मटन को पकाना है। और आंच यहाँ अब हम तेज़ कर लेंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि मटन पूरी तरह से पक ना जाए। तो करीब करीब हमें 45 मिनट का समय लगा है और मटन हमारा बिल्कुल पक चुका है। तो अब हम यहाँ इसमें garam masala पाउडर मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिलाकर इसे एक बार और ढक देंगे और एक उबाल आने तक इसे हम पकाएंगे। ग्रेवी अच्छे से खौल रहा है तो अब यहाँ गैस हम बंद कर लेंगे और ग्रेवी हमें जितना चाहिए इतना ही थिक हमें रखना है ग्रेवी को। और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। हल्का सा इसे ठंडा होने देना है और इसके बाद हम इसे परोसेंगे। तो रोगन जोश हमारा बन करके तैयार है। ये देखने में जितना ही खूबसूरत है, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट होता है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, पुलाव या भात के साथ भी खा सकते हैं। और पार्टी का ये शान होता है रोगन जोश। अगर आप नॉनवेज पार्टी कर रहे हैं तो इसका बहुत ही अच्छा सा ये डिश है। तो आप भी ज़रूर बनाएं, खाएं और कमेंट कर हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा। मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक नए स्वाद के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय, thank you.